तो आपको बता दें, अब सीधा बिलासपुर से प्रत्याशी बीजेपी के Amar Agrawal से हमारे सहयोगी संदीप करिहार ने बातचीत की है। सुनिए आप क्या कुछ कहा उन्होंने।
पूर्व मंत्री और बिलासपुर से भाजपा के प्रत्याशी Amar Agrawal जी अपनी पत्नी के साथ वोट करने पहुँचे थे। उनसे जानेंगे कि क्या कहेंगे आज आप मतदान करने पहुँचे।
मैं सभी मतदाताओं से, भाई बहनों से आग्रह करता हूं, इस लोकतंत्र के पर्व की खुशी के लिए मतदान अवश्य करें। मतदान करने से पहले दो मिनट के लिए अवश्य सोचें, इस प्रदेश को किसने बनाया और कौन संवार सकता है। इस बिलासपुर में अपराध युक्त किसने किया, विकास शून्य किसने किया, नेतृत्व विहीन किसने किया, ये जरूर सोचें और वोट उसी को दें जिसने छत्तीसगढ़ बनाया है, वही संवारेंगे जो बिलासपुर को नेतृत्व दे सकता है, बिलासपुर की राष्ट्रीय स्तर पर पहचान करा सकता है और बिलासपुर को अपराध मुक्त कर सकता है। एक क्षण के लिए सोचेंगे तो आपको सही प्रत्याशी चयन हो सकेगा, यही मेरा आग्रह है।
इस बार आप काफी सक्रिय नजर आए अपने प्रचार प्रसार में, आपने सारी जो मतदाताओं तक पहुँचने की पूरी कोशिशें की।
देखिए, लोकतंत्र में कोई भी प्रत्याशी की कोशिश होनी चाहिए कि हर मतदाता से रूबरू हो जाए, क्योंकि जनप्रतिनिधि से जनता मिलना चाहती है। लेकिन उसके बाद भी मैं बहुत जगह नहीं पहुंच सका, तो मैं क्षमा प्रार्थी हूं। लेकिन मैं एक बात का वादा करता हूं, जनता के आशीर्वाद से मैं बिलासपुर के एक एक मतदाता से मैं रूबरू चुनाव के बाद जरूर होऊंगा।
आप अपनी जीत को लेकर और प्रदेश में सरकार को लेकर कितने आश्वस्त हैं?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार प्रदेश में बनने जा रही है। बिलासपुर की जनता जो अपने आप को नेतृत्व विहीन समझ रही थी, और नेतृत्व विहीन किसने किया आप भी समझते हैं, तो बिलासपुर की जनता एक सशक्त हाथ में नेतृत्व देने जा रही है।
पचहत्तर पार कांग्रेस की सरकार ऐसा दावा कर रहे हैं, क्या बोलेंगे?
नहीं, वो थोड़ा सा गलती कर गए, सौ पार कहना चाहिए उनको।
तो इन्होंने सीधे तौर पर चुटकी ली और कहा कि कांग्रेस पचहत्तर पार नहीं बल्कि गलती को सुधारते हुए सौ पार का दावा करें। Amar Agrawal ने जीत को लेकर अपना आश्वस्त जाहिर किया है। कैमरामैन आशीष श्रीवास्तव के साथ संदीप करियार, I N H twenty four into seven Bilaspur.
तो सुना आपने, ये थे बिलासपुर से बीजेपी के प्रत्याशी और पूर्व मंत्री Amar Agrawal, जिन्होंने कहा है कि इस बार बदलाव होने जा रहा है बिलासपुर में। बता दें कि इनका जो मुकाबला है कांग्रेस के शैलेश पांडे से है और यहाँ पर जीत का दम भरते हुए नजर आ रहे हैं Amar Agrawal. हालाँकि देखना होगा कि 3 दिसंबर के बाद बिलासपुर की तस्वीर कैसी होगी, क्या Amar Agrawal को दोबारा बिलासपुर की जनता चाहेगी?